HRMS के ट्रांसफर मॉड्यूल से तो सभी एम्प्लॉय पास ले रहे हैं और मेरे पास पास से रिलेटेड कई सारे कमेंट आ रहे हैं, जिनमें से एक कमेंट ये भी था कि सर फुल सेट और हाफ सेट में क्या अंतर होता है। तो ये काफी लोगों का कंफ्यूजन है कि फुल सेट और हाफ सेट क्या होता है। तो आज के इस वीडियो में हम यही सीखेंगे कि फुल सेट और half set pass में क्या अंतर होता है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवि और स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Jorwal tech पर। तो दोस्तों, आपने अभी तक हमारा YouTube channel subscribe नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और यार वो घंटी वाला जो आइकन है ना उसको भी जरूर दबा दे, जिससे कि मेरी जो भी वीडियो आने वाली है उन सब का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए और आप तुरंत ही उस वीडियोस को देख ले, जिससे कि आपका कोई भी कंफ्यूजन हो या कोई भी डाउट हो वो क्लियर हो सके। तो गाइस, मेरे पास एक कमेंट बहुत ज्यादा आ रहा है कि फुल सेट और half set pass में क्या अंतर होता है, इसके बारे में कुछ हमें बताइए। तो दोस्तों, फुल सेट का मतलब होता है कि आप कोई भी पास निकलवाते हैं और उस पे आप ए स्टेशन से बी स्टेशन पे जाते हैं और बी स्टेशन से वापस ए स्टेशन पे आते हैं और उसके लिए जो आप एक पास निकलवाते हैं वो होता है Full set pass. यानी कि मैं आसान शब्दों में आपको बताऊं कि आप कोई पास निकलवाते हैं जो जाने की जर्नी और आने की जर्नी एक ही पास में डिफाइन कर देते हैं, वो आपका Full set pass कहलाता है। अब बात आती है कि half set pass क्या होता है। हाफ सेट का मतलब होता है कि आपने एक साइड का पास लिया, यानी कि आपने सिर्फ जाने की जर्नी के लिए एक पास लिया और आने की जर्नी के लिए अलग से एक पास लिया, तो वो हाफ हाफ सेट पास हो गया। तो अब I think आपका कंफ्यूजन थोड़ा सा क्लियर हुआ होगा। अब मैं आपको इसका और एक एग्जांपल के माध्यम से बता देता हूँ। मान लीजिए आपको जाना है मुंबई से दिल्ली के लिए जाना है और फिर वापस से दिल्ली से मुंबई के लिए आना है, और इसके लिए सिर्फ आप एक ही पास लेंगे और उसमें आप जाने और आने दोनों की ब्रेक जर्नी डालोगे, दोनों का स्टेशन डालोगे, आने जाने को डिफाइन कर दोगे, तो वो आपका एक Full set pass कहलाएगा। तो उसमें क्या होगा कि आप उसी पास पर जाने का रिजर्वेशन करवा सकते हैं और उसी पास पर आने का रिजर्वेशन करवा सकते हैं। अब इसमें एक दिक्कत है कि आपने मान लीजिए आने का रिजर्वेशन पहले करवा लिया तो आपका जाने वाला रिजर्वेशन नहीं हो पाएगा। तो इसलिए जब भी आप Full set pass लो तो उसमें ध्यान रखिएगा कि आप पहले जाने वाले रिजर्वेशन कराएं, उसके बाद अपनी वापसी का रिजर्वेशन कराएं। ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखने वाली बात है। और मेरी आपसे गुजारिश हो गई कि आप जब कभी भी HRMS से पास निकलवाएं तो आप half set pass ही निकलवाएं, ना कि Full set pass. उसका क्या बेनिफिट है मैं आगे आपको बता देता हूँ। अब उसके बाद आता है half set pass. Half set का मतलब है कि आपको मुंबई से दिल्ली जाना है तो आपने मुंबई से दिल्ली के लिए एक half set pass निकलवा लिया। ठीक है, कि आपको मुंबई से दिल्ली ही जाना है, ना कि मुझे दिल्ली से मुंबई वापस आना है उसी पास पर। अब आपको क्या करना है कि मुंबई से दिल्ली आपने एक पास निकलवा लिया, एक हाफ सेट जिसको हम बोल रहे हैं, और दूसरा आपने एक हाफ सेट निकलवाया दिल्ली से मुंबई वाला। अब काउंटिंग में तो ये आपको लगेगा कि हमारे दो पास हो गए, एक दिल्ली मुंबई से दिल्ली और दूसरा दिल्ली से मुंबई। ऐसा नहीं है, आपने दो half set pass निकलवाए, एक मुंबई से दिल्ली और दूसरा दिल्ली से मुंबई। तो ये टोटल जो आपकी काउंटिंग होगी वो एक Full set pass में काउंट हो जाएगा। यानी कि आप दो हाफ हाफ सेट पास निकलवाओगे तो आपका एक Full set pass मान लिया जाएगा। ठीक है, तो इसमें आपको फ्लेक्सिबिलिटी क्या होगी कि मान लीजिए आपको आने का रिजर्वेशन पहले कराना है, यानी कि वापसी का रिजर्वेशन पहले कराना है, तो आपके पास half set pass है, आप उसको कभी भी दिल्ली से मुंबई का रिजर्वेशन करवा सकते हैं। दूसरा आपका यह है कि दूसरा हाफ सेट है जो आपका मुंबई से दिल्ली वाला है, तो उस पर आप मुंबई से दिल्ली करवा सकते हैं, कभी भी कैंसिल करवा सकते हैं, कभी भी रिजर्वेशन करवा सकते हैं। तो उससे क्या होगा, आपकी वापसी जर्नी या आउटवर्ड जर्नी इफेक्ट नहीं होगी। ठीक है, तो जब कभी भी आप पास निकलवाए तो half set pass ही निकलवाए और उस पर फिर अलग अलग रिजर्वेशन करवा लें। तो I think guys आपका फुल सेट और half set pass का जो भी कंफ्यूजन था वो क्लियर हो गया होगा। तो गाइज ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।